एक अधेर आदमी था जो अपनी पत्नी से खुस नहीं था इसलिए वो एक और पत्नी ले आया दोनों पत्नियां एक दूसरे को फूटी आख नहीं देख सकती थी बे हमेशा जगड़ती रहती थी सो पत्नी ने सहर के अलग-अलग महलों में दो मकान बनवाए बड़ी तक्रार के बाद दोनों पत्नियां इस बात के लिए राजी हुई कि पत्नी बारी बारी से एक एक दिन उनके साथ रहेगा जब वो अपनी छोटी पत्नी के पास जाता तो वो जुए निकालने के बहाने उसके सारे सफेद बाल उखाड देती उसकी पत्नी को ये अच्छा नहीं लगता कि उसके पत्नी के सर पर एक भी सफेद बाल हो जब वो अपनी बड़ी पत्नी के पास जाता तो वो उसके सारे काले बाल उखाड देती उसकी पत्नी को ये अच्छा नहीं लगता कि वो उससे छोटा देखे और नतीजा ये हुआ कुछ समयवाद उसके सर पर एक भी वाल ना रहा